बिहार के गया ज़िले की एक अदालत ने बुधवार को 2018 में एक महिला और उसकी नाबालिग बेटी से बलात्कार के लिए नौ दोषियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई और प्रत्येक अपराधी पर पंद्रह हज़ार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। अदालत ने सभी को आईपीसी के साथ साथ पॉस्को अधिनियम की धाराओं के तहत महिला उसकी बेटी के साथ बलात्कार के लिए दोषी ठहराया है। ये शर्मनाक वारदात 13 जून 2018 को कोंच थाना इलाके के सोनडीहा में अंजाम दी गई थी। उस दिन रात पौने नौ बजे पीड़ित अपनी पत्नी और बेटी के साथ बाइक से गुरारू स्थित दुकान से घर जा रहे थे। जब वो लोग सोंडिया गाँव के निकट पहुँचे तो दरिंदों ने हथियार का भय दिखाकर पीड़ित का हाथ बाँध दिया। इसके बाद उनकी पत्नी और नाबालिग बेटी को एक खेत में ले जाकर सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। सोनडीहा में माँ बेटी से हुई सामूहिक दुष्कर्म की घटना ने पूरे सूबे के साथ देश को हिलाकर रख दिया था। अब जब नौ अपराधियों को आजीवन कारावास की सजा मिली है तो पीड़ित परिवार में संतोष है, लेकिन उन्हें अभी भी डर है। शायद यही कारण है कि कोर्ट में सुनवाई के दौरान पीड़ित परिवार की तरफ़ से कोई मौजूद नहीं था। सुनवाई ऑनलाइन हुई। इस कारण अभियुक्तों को भी कोर्ट नहीं लाया गया था। पीड़ित परिवार के लोगों का कहना है कि इस फैसले से अपराधियों का मनोबल गिरेगा। बुधवार को दिन भर इस फैसले को लेकर कोर्ट में लोगों की उत्सुकता बनी रही। शाम में जब फैसला सुनाया गया तो सबने इस पर संतोष जताया। दूसरी तरफ़ अभियुक्तों के वकील ने हाईकोर्ट में फैसले को चुनौती देने की बात कही। पीड़िता के पिता ने दुष्कर्मियों के खिलाफ सुनाए गए फैसले को लेकर लेकर न्यायालय, सरकार और पुलिस प्रशासन के प्रति धन्यवाद जताया। साथ ही कहा कि फैसले के बाद भी वे अपने परिवार के साथ असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। रोजी रोज़गार भी समाप्त हो गया है। परिवार और समाज के सहयोग से किसी प्रकार कानूनी लड़ाई लड़ी और दुष्कर्मियों को न्यायालय से सजा मिली। इसके लिए न्यायालय के प्रति आभार हैं। उन्होंने सरकार व प्रशासन से सहयोग की अपील की। उन्होंने कहा कि इस घटना से रोज़गार भी छिन गया। बड़ी पुत्री दो दो बार बिहार पुलिस में सिपाही भर्ती में थोड़ा सा चूक जा रही है। सरकार इस पर ध्यान देती तो इस स्थिति में पुत्री का भविष्य संवर जाता। इस कानूनी लड़ाई में पत्नी, पुत्री व समाज का सहयोग पूरा रहा। दुष्कर्म की पीड़िता का कहना है कि उसकी तमन्ना है कि वह पढ़ाई कर आईपीएस बनना चाहती है। उसने कहा कि पढ़ाई के प्रति कड़ी मेहनत कर रही है, समाज के लोग सहयोग दे रहे हैं। सोनडीहा दुष्कर्म मामले की सुनवाई के दौरान बुधवार को फैसले सुनने के लिए लोग कोर्ट परिसर में इंतज़ार करते रहे। वकील भी फैसले को लेकर उत्सुक दिखे। शाम चार बजे के बाद आए फैसले में दोषियों को सश्रम आजीवन कारावास की सजा की खबर सुनकर लोगों ने न्याय के प्रति विश्वास जताया। फैसले आने के इंतजार में वकीलों के साथ मीडिया कर्मी की टीम कोर्ट परिसर में अंतिम समय तक डटी रही। मामले में अभियोजन की ओर से कुल तेईस गवाहों की गवाही पर अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश प्रथम अशोक कुमार पांडे और वीरेंद्र कुमार मिश्रा की अदालत में हुई थी। विशेष लोक अभियोजक केसर सरफुद्दीन व कमलेश कुमार सिन्हा ने सभी का परीक्षण कराया था। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर पॉक्सो कोर्ट का गठन किया गया था। इसके बाद यह मामला 2020 में पॉक्सो कोर्ट में आया, जहां अभियुक्तों का बयान लिया गया था तथा बहस हुई थी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।